हरो जो हेलो यूखजी स्क्लाव स्टुदेंट्स आज हम рядी की मात्रा सिखेंगे cl heid ki मात्रामें इसके उपर कोई मात्रा नहीं होती एसेडी में कऊई भी मात्रा नहीं होती लेकिन इसकी जो मात्रा होती है वह किसी भी वर्ण पे लगती है तो वर्ण मात्रा लगती है एक ही मात्रा लगती है जैसे कि हम नीचे पढ़ेंगे यह ऐसे एड़ी है और उसकी मात्रा यह है जो किसी वर्ण पे एक लगती है ठीके जैसे कि हम यह पढ़ेंगे यहाँ पर यह क्या है श ये है ए की मात्रा ये श के उपर लगती है तो पढ़नेगा शे तो क्या पढ़ेंगे अपन इसको शे र, क्या पढ़ेंगे शे र, ये क्या है ठ ये भी क्या है ठ अब ये मात्रा ए की है, ये से एडी की मात्रा है ये इस ठ के उपड़ लगईगी, तो पढ़ेगा ठे, र, आ की मात्रा, तो र, ठ, ठे, र, क्या पढ़ेंगे इसको? ठ, ठे, र, हम अब पढ़ते हैं किस तरह से मात्रा लगती हो और किस तरह से उसको पढ़ेंगे, ठीके? यस, के, ये किसकी मात्रा लग रही है सब? एकी मात्रा लग रही है, तो उसको पढ़ने ही जुरुत नहीं है, ये एकी मात्रा है, डारेक्ट लिए आप पढ़ना सिखो, इस तरह से मात्रा किसी के भी उपढ़ लगी हुई है, तो हम उस वर्ड्स को क्या पढ़ेंगे? जैसे क पर रहा है है क़ खह पर लगरी ए तो खे घप है तो गे इस तरह से हम पड़ेंगे गे चम में लगरी चे जम में है छे जम में है जे जम है जे अब मैं बार बार वर्ड्स को नी वर्ण को नी बोलूँगी मैं डारेक्ली पढ़ रहे हूँ बोलो के खे गे गे चे छे जे जे ते थे डे धे ने ते थे दे धे ने पे फे बे भे मे ये रे ले वे शे शे से हे शे त्रे ये श्रे एक बार आपे स्टीट करते हैं के खे गे गे शे शे जे जे टे थे डे धे ने पे पे, बे, बे, मे, ये, रे, ले, वे, शे, शे, से, हे, शे, त्रे, के, शे अब हम वर्ड्स रेट करते हैं शे, र, क्या पढ़ेंगे इसको शे, र, बे, र, बे, र, दे, र, दे, र, ते, ल, ते, ल, आब भी मेरी साथ रीट करें जे, ल, जे, ल, बड़े, बड़े, खड़े, खड़े, ल, रे, लड़े मे, वा, मे वा, से, वा, से, वा, से, वा, ने, ता, ने, ता, बे, टा, बे, टा, चे, ला, चे, ला, मे ला, मे ला, के, ला, के, ला, के, ला से रा, बसे रा, म मेरा, सवे रा, सवे रा, सवे रा, च, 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 रा, ठ, थ, त, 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 चमेली, पहेली, थेला, जने उ, जने उ, खेल, खेल, ज, ले, बी, खाईए बटा आपने, मीठे, मीठे, फल होते ना मीठे-मीठे, ए, न, क, ए, न, क, ए, न, क, ए, न, क, ए, न, क में इस चश्मा, वेदना, लेटना, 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 में सोना है न, नेवला, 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 देखा, आपने, नेवला को क्या बोलते हैं, मंगूस भी बोलते हैं, न, भी क्या है, गलेश, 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 क्या पुझा करते हैं, वह गलेश हैं, न, आप अच्छी सी लिखावट में लिखते हो ना उसको बोलते हैं सु लेख ожалe ना कॉपी में ओर खाड़ी हैं रेल गाड़ी मींस देखी ना अपने रेलगाड़ी ट्रेन देखी ना उसको रेलगाड़ी केते हैं फिर थानेदार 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 फिर इसमें होता है ना थानेदार मेहमान कोन होता है जो अपने घर पे गेस्ट आते हैं जो बहार से आते हैं दूर से आते हैं उनको हम क्या कहते हैं मेहमान जिसको इंग्रिश में केते हैं गेस्ट कुड़े दान कुड़े दान क्या होता है कचरा रखने का चो डिब्बा होता है पात्र होता है उसको हम कुड़े दान केते हैं परिशान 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 तो हम बहुत ज्यादा केंशन में आ जाते हैं परिशान हो जाते हैं कि क्या हो गया मारे साथ में क्या ओकर रहे हैं यहना वह होता है परिशान यहना महादेव महादेव किसे कहते हैं बिटाँ शंकर भगवान होते हैं उसको हम महादेव भी कहते हैं सहदेव सुखदेव सुखदेव लाल टेन लाल टेन लाल टेन विटाप के घर पे हैं या नहीं हैं अंदेरा हो जाता हैं लाइट चली जाती है तो एक दिपक की तरह होता है उसमें उपर काच लगी हुई होता है ताकि हवा उसके अंदर नहीं जा सके उसको बुझा नहीं सके और उपर की तरफ चोटे चोटे चटरों होते हैं और उसमें पकडने के लिए हैंडल होता है वो होती हैं लाल टेन पर देस पर देस परदेश अपने देश से दूसरा जो देश होता है वो परदेश कहलाता है मलेरिया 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 मच्छर को काटने से होता है न ये मलेरिया है लपेटना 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 ठागे को अपन लपेटते हैं न तुम कोई पतंग उडाता है फेरा वगिर आपके बूह फीर के जओने थागे को देखरते हैं अगरते हैं समेड़ते हैं तो उसके तरह लपेतना शमशेर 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 अब मैं ये अच्छे से आपको रीठ करना है और पढ़ना है जितना आप पढ़ना सीखोगे उतना अच्छे से कर पाऊगे अब मैं आपको कॉपी में वर्क बता रही हूं कैसे करना है क्या कर रखा है सबसे पहले हमने क्या लिखा हुआ है ए की मात्रा दिख रहा है ना आपको यह उपर एकी मात्रा यह एकी मात्रा है अब मैंने कुछ वर्ण लिख रहे हैं कह से लेकर गयतक जो वर्ण लिख रहे हैं उन वर्णों पे हमें एकी मात्रा लगानी है कैसे लगाने हैं मैं सिखा रही हूँ आपको कोई भी घलत मातरा नहीं लगाएगा घलत ढंग से नहीं लगानी है आपको क्या करना है ये कह के बीच वाला डंडा है इस डंडे के उपर ही मातरा को ले जाके मिलाना है तो ये बनेगा के ख में इस डंडे की उपर ही ले जागे मिलाना है ख में लगाएंगे हम गे गे चे जे जे टे ठे डे टे ने जिस तरह से मैं मातरा लगा रहे हैं उसी तरह से आपको लगानी है ठीक है तो सुन्दर भी लगता है ते ठे दे धे ने यह मातरा हमेशा पीछे जो लाइन होती नहीं इस लाइन के उपर ही मातरा आएगी ठीक है पे फे बे बे मे ये रे ले वे इस तरह से आपको मातरा लगानी है ठीक है आप आपको कोईगे मेडम कॉपी बुक में तो अलग से ढग से लगा रखी है नहीं आपको कॉपी में इसी तरह से मातरा लगा के लिखना है ठीक है उसके बाद में नीचे दे रखे हैं ए की मातरा के शब्द ये कुण सी मातरा है ए की मातरा ए से एडी की मातरा है कौन-कौन से शब्द लिख रखे हैं मैं पढ़ रही हूँ आप में साथ में रीट करना है शेर, तेल, पेड, बेर, जेल, सेब, मेवा, नेता, बेटा, थेला, केला, मेला जमेली, एनक, जलेबी, नेवला, घणेश, सूलेख, मेहमान, थानेदार, परेशान, रेलगाडी, लालटेन, मलेरिया ठीके, आपको इसी तरह से आपकी कॉपी में वर्क करना है और आपको लिखते समय बोलना है जितना ज़्यादा आप बोलोगे उत्ती ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी और लिखने आएगा तकि आप कभी बीना देखे भी आप आराम से उसको लिख सकते हैं ओके, थैंक यू